Hello everyone, welcome to Topper Brains. आज हम लोग English communicative reader class 9th का chapter the man who knew too much पढ़ने वाले हैं। और ये चैप्टर जो है, ये स्टोरी जो है, ये लिखा गया है अलेक्जेंडर बैरन के द्वारा। और अलेक्जेंडर बैरन के बारे में बता दूं तो इन्होंने वर्ल्ड वार टू के टाइम पे आर्मी के लिए काम किया था। वर्ल्ड वार टू में आर्मी को सर्व किया था, मतलब ये आर्मी में थे। और इन्होंने ये स्टोरी लिखा है और इस स्टोरी का टाइटल है the man who knew too much, वो व्यक्ति जो बहुत कुछ जानता है। तो ये तो हम लोग स्टोरी पढ़ने के बाद ही जान पाएंगे कि वो जो व्यक्ति जिसके बारे में बात किया गया है वो सच में इतना जानता है भी या उसका वो ओवर कॉन्फिडेंस है। तो असल मायने में हम लोग इस चैप्टर में एक प्राइवेट क्वेल्च नाम का एक सैनिक के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। प्राइवेट क्वेल्च एक सैनिक है जो नया-नया सेना में भर्ती हुआ है, आर्मी में भर्ती हुआ है और <clears throat> वो अपने आप को बहुत ही काबिल समझता है। उसको ऐसा लगता है कि उसके पास सारी जानकारी, सारे नॉलेज है। वो सबको फ्री में ज्ञान बांटते रहता है, सबको इंटरप्ट करते रहता है, सबको टोकते रहता है, ये करो वो अच्छा है, ये करो, नहीं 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 ऐसा मत करो, नहीं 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 वैसा नहीं करो, नहीं मेरे जैसा मैं जो बोल रहा हूँ वही सही है। इस तरह से वो ऐसा जजमेंट हमेशा देता रहता है। इवन जब उसकी ट्रेनिंग चल रही होती है तो वो अपने सीनियर्स को भी, वो अपने सीनियर्स को भी सिखाने को चलता है, उनको भी बीच में इंटरप्ट करता है। ट्रेनिंग सेशन जो क्लासेस चलते हैं उसके बीच में ये खड़ा होकर के बोलता है टीचर को, मतलब अपने सीनियर्स को, कमांडेंट वगैरह इन लोगों को, सर्जेंट को, और उन लोगों को बुरा लगता है। तो इसका जो ये ओवर कॉन्फिडेंस वाली बात है, इनका इसका जो ओवर कॉन्फिडेंट है, ये जो नेचर है इसका, यही इसका एक दिन कमज़ोरी बन जाता है और इसी की वजह से उसको बहुत प्रॉब्लम झेलना पड़ता है। तो यही इस स्टोरी में हम लोग देखेंगे। और उस कमज़ोरी से, उस कमज़ोरी कहने का मतलब है कि इस स्टोरी में हम लोग पढ़ करके आगे जानेंगे कि वो कमज़ोरी है क्या और उसको क्या झेलना पड़ा। इस ओवर कॉन्फिडेंस वाला जो इसका नेचर है इस सैनिक का, इससे उसको क्या झेलना पड़ा लाइफ में, तो वही है इस स्टोरी में। तो अच्छा स्टोरी है, हम लोग स्टार्ट करते हैं इसको। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एक लाइक दीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि सबको हेल्प मिल पाए। Now read about the professor who knew too much and find out he knew enough, if he knew enough. तो ये जो प्राइवेट क्वेल्च नाम का सैनिक है, इसको सब कोई प्रोफेसर के नाम से बोलता है, सब कोई प्रोफेसर के नाम से जानता है, इसको प्रोफेसर नाम दे दिया है, निक नेम। जैसे हम लोग स्कूल में पढ़ते हैं, कॉलेज में जाते हैं, तो कैसे हमारे दोस्त हम लोगों को निक नेम दे देता है, कुछ भी दे देता है नाम, है ना, पंडित वंडित कुछ भी क्या क्या बोलता है, डाकू ये वो बिच्छू, कुछ भी नाम देते हैं ना अपने दोस्त लोग। तो वैसे ही जब वो ट्रेनिंग में गया सैनिकों के साथ, तो उसके दोस्त लोग उसको नाम दिया प्रोफेसर। क्यों प्रोफेसर नाम दिया उसको, है ना, वो हम लोगों को भी यहाँ पता चल जाएगा।
I first met Private Quelch at the training depot. तो यहाँ पे जो राइटर हैं अलेक्जेंडर, वो भी सैनिक में है और वही ये कहानी को बता रहे हैं, ठीक है, कि I first met Private Quelch at the training depot. तो उन्होंने सबसे पहले प्राइवेट क्वेल्च से कहाँ मिला था? ट्रेनिंग के डेपो में, ट्रेनिंग सेशन के टाइम पे। A man is liable to acquire in his first week of army life together with his uniform, rifle and equipment and a nickname. तो पहला ही सप्ताह में जो भी लोग आर्मी में इंडक्ट होते हैं, आर्मी में आर्मी ज्वाइन करते हैं, तो उन लोगों को पहला वीक में लगभग लगभग आर्मी लाइफ स्टार्ट करते करते उन लोगों को यूनिफॉर्म मिलता है, उन लोगों को राइफल मिलता है और बहुत सारे चीज़ मिलते हैं उनके जो ज़रूरत की चीज़ है, और साथ ही साथ एक निक नेम भी मिल जाता है। तो वही मैंने बताया कि दोस्त लोग रहेंगे तो वहाँ पे मस्ती मजाक होगा ही, कुछ भी निक नेम मिलेगा, मज़ा आएगा, है ना। और हम लोग मना भी नहीं करते हैं उस निक नेम को, और वो निक नेम हमेशा के लिए रह जाता है हमारे दोस्तों के दोस्तों के जहन में, और वो हमेशा हमको उस नेम से ही बुलाते हैं, है ना। तो anyone any anyone who saw Private Quelch lanky, stooping, frowning through horn rimmed spectacles understood why he was known as professor. अच्छा, अभी ये कहा जा रहा है कि कोई भी प्राइवेट क्वेल्च को जब देखता है तो वो काफ़ी लंबा कद का है, ऊंचा है, लैंकी मतलब लंबा और पतला, लंबा और पतला लड़का है, स्टूपिंग सामने की ओर झुका हुआ है, फ्राउनिंग, फ्राउनिंग मतलब दूसरे के बात को अप्रूव नहीं करने वाला इंसान, वो कभी किसी का बात को सुनता नहीं था, कभी किसी का बात, बात को अप्रूव नहीं होने देता था, कभी किसी के बात को मान नहीं लेता था, वो कुछ ना कुछ नुक्स निकालता था। तो वही है फ्राउनिंग का मतलब, वो फ्राउनिंग था मतलब वो किसी का बात को एज it is ले नहीं लेता था, उसमें कुछ करेक्शन करता था, उसको मतलब अपने अकॉर्डिंग वो करता था। कोई भी कुछ उसको बोलेगा तो वो बोलेगा अरे नहीं नहीं नहीं, वो इस ऐसा नहीं होगा, ये ऐसा होगा, ये ऐसा होगा, वो कुछ ना कुछ ऐड जरूर करेगा, मतलब वो सहमत नहीं होता था। थ्रू हॉर्न रिम्ड स्पेक्टेकल्स, अच्छा ये स्पेक्टेकल्स आप लोग देखे होंगे, इस तरह से हॉर्न साइड में निकला हुआ है ना, ऐसा करके एक चश्मा है साइड में निकला हुआ, तो वो हॉर्न रिम्ड मतलब हॉर्न मतलब जैसे जैसे कि लग रहा है कि सींग है साइड से, तो ऐसा करके वो चश्मा पहना हुआ था। तो और पूरा लुक उसका कैसा लगता था, जैसा कि वो एक प्रोफेसर है, इसलिए उसको प्रोफेसर नाम दिया गया। और साथ ही वो बहुत सवाल जवाब, करेक्शन, सबको ज्ञान देना ये सब करते थे, तो मिलजुल करके उनको प्रोफेसर नाम दिया गया था। Those who had any doubts on the subject lost them after five minutes conversation with him. Those who had any doubts on the subject, अभी हम लोग किस सब्जेक्ट पे बात कर रहे हैं? अभी हम लोग बात कर रहे हैं कि वो प्रोफेसर जैसा दिखता है, उसका लुक ऐसा है, उसका पतला लुक है, वो सामने की ओर झुका हुआ है, वो किसी का बात को मानता नहीं है, जैसे कि प्रोफेसर लोग हैं वो अपना ज्ञान देते रहता है। तो किसी को भी अगर इस सब्जेक्ट पे अगर थोड़ा भी डाउट होता है तो वो अपना डाउट खो देता है सिर्फ पाँच मिनट में जब उससे बातें करना लगता है। तो मतलब अगर मुझे डाउट है कि अरे ये क्या प्रोफेसर होगा, तो मैं जैसे ही उससे बात करने लगा, पाँच मिनट बात किया ही होगा कि मुझे समझ में आ गया कि चलो इसका नाम सही में जिसने भी रखा है सही रखा है, प्रोफेसर ही लग रहा है, ये इतना भाषण देता है, ये बहुत भाषण देता था। ठीक है, तो इसका आप कुछ और मीनिंग मत निकालना इस लाइन का। इस, इस लाइन का बहुत लोग और मीनिंग ये निकाल लेते हैं कि किसी भी सब्जेक्ट पे उससे क्वेश्चन पूछा जाए तो वो सारा सवाल, सारा सवालों का जवाब दे रहा है। ऐसा नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे मीनिंग ये है कि आप अभी जस्ट जो सब्जेक्ट हम लोग डिस्कस किए, हम लोग क्या सब्जेक्ट डिस्कस किए, यही कि वो प्रोफेसर जैसा दिखता है, प्रोफेसर जैसा उसका चाल ढाल है। तो जिसको भी इस, इस सब्जेक्ट पे, इसको प्रोफेसर होने पे जिसको भी डाउट था, वो पाँच मिनट ही उससे क्यों बात कर ले तो उसको यकीन हो जाता था कि वो प्रोफेसर नाम जो है दिया गया है वो सच में वो ठीक है। I remember the first lesson we had in musketry. तो मुझे याद है कि मस्केट्री में जो हम लोगों को पहला लेसन मिला था, ठीक है। मस्केट्री का मतलब होता है वो जो बंदूक चलाना, बंदूक में क्या-क्या मैकेनिज्म होता है पिस्टल में या फिर राइफल में, तो उसको मस्केट्री बोलते हैं उस सेशन को। We stood in an attentive circle while a sergeant, sergeant जो होते हैं हाई रैंक के जो ये होते हैं, सीनियर होते हैं सेना में, आर्मी में, उनको सर्जेंट बोला जाता है। A man as dark and sun dried as raisins. तो सर्जेंट जो थे वो काफ़ी डार्क दिखने में थे और किशमिश, धूप में सुखाया हुआ किशमिश की तरह एकदम सूखे हुए दिख रहे थे। Wearing north west frontier ribbons, और वो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर रिबन्स पहने हुए थे। Described the mechanism of a service rifle, उन्होंने सर्विस राइफल जो बंदूक है उसके बारे में समझाया कि उसका मैकेनिज्म कैसा होता है। फिलहाल हम लोग ये जानेंगे कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर रिबन्स क्या होता है। तो नॉर्थ वेस्ट जो है वो अभी जो प्रेजेंट पाकिस्तान है वो उस टाइम पे, ब्रिटिश के टाइम पे वो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर कहा जाता था उस जगह को। तो वहाँ पे ये सर्जेंट ने काम किया हुआ था, सर्विस किया हुआ था और उनको रिबन्स मिला था। रिबन्स जो होता है वो उनके वर्दी में उनका जो ड्रेस है वो ऐसा गोल करके या फिर ऐसा करके ऐसा लगा हुआ रहता है उसके ड्रेस में, उन लोगों के मैकेनिज्म में, सॉरी मैकेनिज्म बोल रहा हूँ, उनका जो यूनिफॉर्म है उनके यूनिफॉर्म में इस तरह से रिबन टाइप का कुछ लगा हुआ रहता है, जिससे पता चलता है कलर से कि वो किस रे-, किस रीजन से आए, किस रीजन में उन्होंने काम किया था। द मेजल, अभी उन्होंने कहा क्या, अभी सर्जेंट जो हैं वो क्लास ले रहे हैं राइफल के बारे में और वो कह रहे हैं द मजल वेलोसिटी और speed at which the bullet leaves the rifle.
He told us is well over 2000 feet per second. उन्होंने कहा कि द मजल वेलोसिटी, मजल किसको कहते हैं? ये जो बंदूक होता है जिसको आजकल लड़के बोलते हैं तमंचा, है ना, फिल्मों में ऐसा ही बताते हैं ना, तमंचा है, तमंचे पे डिस्को एक है ना सॉन्ग, तो खैर वो मजाक से है। चलो, ये जो सामने का जो पार्ट है, गोल पार्ट है, ये इसको बोलते हैं मजल, जिसको बोला जाता है नल्ली, बंदूक की नल्ली। ये जो है ये स्टार्टिंग का पार्ट मजल। तो मजल वेलोसिटी जो है, स्पीड जो है बुलेट का, जब वो बुलेट लीव करता है, राइफल को छोड़ता है, यहाँ से बुलेट जब निकलता है तो उसका स्पीड जो होता है वो 2000 फीट, 2000 फीट, सोच लो 2000 फीट, 1 2 3 4 फीट नहीं, 2000 फीट पर सेकेंड है, ऐसा सर्जेंट ने कहा सारे सोल्जर्स को ट्रेनिंग में। तो बीच में एक वॉइस इंटरप्ट किया, एक वॉइस उठा, एक अचानक से एक आवाज़ आया, अब वॉइस इंटरप्टेड, 2440 फीट पर सेकेंड, एग्जैक्टली ये नंबर बताया, 2440 फीट पर सेकेंड। लेकिन सर ने क्या कहा था, सर्जेंट ने ओनली 2000 फीट बोला था, है ना। इट वॉज द प्रोफेसर, ये किसने कहा? वही प्राइवेट क्वेल्च जो था, वो जो सैनिक था, नया सैनिक जो ट्रेनिंग में था, जिसका नाम प्रोफेसर दिया गया था, वही खड़ा होकर के इंटरप्ट कर दिया। वो बोल दिया सर को, सर को पढ़ा, सर तो पढ़ा रहे थे, सर्जियंट समझा रहे थे मैकेनिज्म, लेकिन उसने इंटरप्ट किया ऐसा बोल करके 2440 फीट पर सेकेंड। उसने, उससे किसी ने पूछा भी नहीं था, वो खुद से खड़ा होकर के तेज बन करके बोल दिया। आप लोग क्लास में देखे होंगे ना, बहुत सारे लड़के ऐसे होते हैं, बीच में बोलते रहते हैं, अपना नॉलेज का प्रदर्शन करते रहते हैं, थोड़ा सा पढ़ करके आते हैं और फिर क्लास में सबको डिस्टर्ब करते हैं, टीचर पढ़ाते हैं उसमें इंटरप्ट करते हैं। तो उसमें क्या होता है कि टीचर कभी-कभी शॉर्ट में कुछ और बोल जाते हैं, मतलब पूरा कंप्लीट डिटेल नहीं देते हैं, और लड़का कंप्लीट डिटेल दे करके टीचर को नीचा दिखाता है। तो वही हुआ यहाँ पर पे, यहाँ पर कि सर्जेंट को बहुत अंदर से बुरा लग गया कि सर्जेंट ने तो 2000 बोला था और उस बंदे ने तो पूरा ये एक्यूरेट बोल दिया, तो उसको बुरा लगा। एक्सेप्ट तो किया इन्होंने सर्जेंट ने, लेकिन उनको बुरा लगा। सर्जेंट बोल रहा that's right, the sergeant said without enthusiasm, बिना जोश के, बिना एनर्जी का सर बोले हाँ ठीक है, एंड वेंट ऑन लेक्चरिंग, और फिर लेक्चर देते रहे। When he had finished he asked us questions, जब उनका पढ़ाना हो गया तो उन्होंने फिर क्वेश्चन पूछना शुरू किया। Perhaps in the hope of revenge, शायद वो बदला लेना चाहते थे, क्योंकि सर्जेंट को ऐसा बोल करके इंटरप्ट करके वो जो प्रोफेसर था प्राइवेट क्वेल्च, वो थोड़ा सा बेइज्जत कर दिया, ऐसा लगा सर्जेंट को शायद बेइज्जती फील हुआ होगा, इंसल्ट फील हुआ होगा, सारे बच्चों के सामने इसने खड़े होकर ऐसा बीच में बोल दिया तो, तो वो बदला लेने के लिए शायद बहुत सारा क्वेश्चन पूछने लगे सर्जेंट सारे बच्चों को।
सारे मतलब ट्रेनी ट्रेनी जो सोल्जर्स थे उनको। He turned with his questions again and again to the professor और वो जो प्रोफेसर था लड़का, उसको पूरा क्वेश्चन पे क्वेश्चन पूछा जाने लगा। सर पूछे जाने लगे। The only result was to enhance professor's glory और रिजल्ट क्या आता था? प्रोफेसर सारे क्वेश्चन का जवाब देते गया और प्रोफेसर का जो ग्लोरी था वो और बढ़ता गया, उसका नाम जो है और बढ़ता गया। Technical definitions, the parts of a rifle, its use and care, he had them all by heart. Technical definition क्या होता है, राइफल का पार्ट्स क्या होता है, राइफल को कैसे यूज़ करते हैं, राइफल को कैसे केयर किया जाता है, सब कुछ उसको बाय हार्ट याद था प्रोफेसर को। वो ऐसे ही प्रोफेसर नहीं कहलाता था बेटा, वो बहुत तेज था वो। तो सर्जेंट भी चौंक गया कि क्वेश्चन पे क्वेश्चन पूछे और ये जो है जवाब पे जवाब दिए जा रहा है। The sergeant asked, have you had any training before? क्या तुमने कभी पहले भी ट्रेनिंग ले चुका है क्या? सब कुछ मालूम है रे तुमको? The professor answered with a phrase that was to become familiar to all of us. और प्रोफेसर ने जो जवाब दिया जिस वाक्य से, फ्रेज से, वो जो है वो फेमस हो गया। क्या क्या बोला उसने, प्रोफेसर ने जवाब क्या दिया सर्जेंट को? No sergeant, it's all a matter of intelligent reading. अरे नहीं सर, ये तो इंटेलिजेंट रीडिंग, अच्छे से पढ़ाई करने का, अच्छे से रीडिंग करने का नतीजा है। मतलब अपने आप को थोड़ा सा ताव दिखा रहा है, अपने आप को थोड़ा सा गौरवान्वित फील कर रहा है, सबके सामने दिखा रहा है कि हम बहुत तेज हैं, बहुत इंटेलिजेंट हैं, इंटेलिजेंट रीडिंग करते हैं, इसलिए हमको सारा नॉलेज है राइफल के बारे में। प्रोफेसर ने ऐसा कहा। That was our introduction to him. तो यहाँ से हम लोगों का उस प्रोफेसर प्राइवेट क्वेल जो लड़का था उसके साथ इंट्रोडक्शन हुआ। We soon learn more about him. हम लोग जल्द ही उसके बारे में बहुत कुछ जान गए। He saw to that he meant to get on, he he told us. वो हम लोगों को बताया कि मैं बहुत आगे बढ़ना चाहता हूँ। He had the brains, मेरे पास दिमाग है, मेरे पास बुद्धि है, मेरे पास इंटेलेक्चुअल पावर है। He was sure to get a commission before long. और वो ऐसा बता रहा था, ऐसा श्योर था, कह रहा था कि वो श्योर है कि उसको कमीशन मिल जाएगा बहुत जल्दी। कमीशन मत का मतलब यहाँ पे है कि बहुत जल्दी उसको बड़ा पोस्ट मिल जाएगा, बहुत जल्दी वो प्रमोशन लेकर के बड़ा पोस्ट पे चला जाएगा। As a first step he mean to get a stripe. लेकिन उसका पहला स्टेप क्या था, वो क्या, उसने खुद ही कहा कि उसका पहला स्टेप था स्ट्राइप लेना। स्ट्राइप क्या होता है? स्ट्राइप एक पोस्ट होता है। जैसे ट्रेनिंग के टाइम पे उन लोगों के पास कोई पोस्ट नहीं था, तो ट्रेनिंग जैसे ही ख़त्म होगा तो उन लोगों को पोस्ट मिलेगा, ठीक है। और वो लोग कोई पोस्ट पे आर्मी को ज्वाइन करेंगे, वो लोग कहलाएँगे कोई पोस्ट पे, तो स्ट्राइप हुआ वो, ठीक है, उनके जो यूनिफॉर्म है उस पर भी स्ट्राइप लग जाएगा, ठीक है। In pursuit of his ambition he worked hard. अपने एम्बिशन को पाने के लिए, अपने सपना को पाने के लिए उसने बहुत वर्क हार्ड किया, उसने बहुत मेहनत किया। We had to give him credit for that. हम लोगों को इसका क्रेडिट तो उनको देना ही चाहिए। किसको? प्राइवेट क्वेल्च का बारे में बात हो रहा है, जिसका नाम प्रोफेसर है। ही बोरोड ट्रेनिंग मैनुअल्स। उसने ट्रेनिंग मैनुअल को, मैनुअल का मतलब क्या होता है, जो बुक्स होता है ट्रेनिंग का सारा बुक्स जिसमें सारे डिटेल्स रहते हैं, इंफॉर्मेशंस रहते हैं, एग्जाम में क्या पूछा जाएगा वो सब सारे नोट्स रहते हैं, वो है manuals. And stayed up late night reading them. और मैनुअल को उधार मांग करके लाया, मांग मूंग करके, और फिर रात को जग करके वो पढ़ भी रहा है। He badgered the instructors with questions. मतलब जब इंस्ट्रक्टर्स उनको पढ़ाने के लिए आते थे ट्रेनिंग के सेशन में, तो वो बहुत सारे क्वेश्चंस का भरमार, बौछार कर देता था क्वेश्चन पूछ पूछ करके। He drilled with enthusiasm and on route marches he was not only miraculously tireless but infuriated us all with his horrible heartiness. अब सुनो, ही, ही ड्रिल्ड विथ इंथुसियाज्म, वो जोश एनर्जी के साथ भरा हुआ था। वो मार्च, जो मार्च किया जाता है सैनिक के द्वारा मार्च किया जाता है, पीटी जैसे हम लोग स्कूल में पीटी नहीं करते हैं, बैंड बजता है, हम लोग, अ, ये करते हैं, स्टैंड एट ईज, अटेंशन, उस तरह से वो जो मार्च होता है, फिर पूरा ग्राउंड में मूव करना होता है, मार्च करता है, तो वो मार्च कर रहा था और मिराकुलसली जादुई तरीके से वो थका भी नहीं था, टायरलेस, वो एकदम थका नहीं था, एनर्जी से फुल था, जिसके वजह से जो देख करके हम लोगों को बहुत गुस्सा आ रहा था, इनफ्यूरिएटेड, इनफ्यूरिएटेड अस, हम लोगों को बहुत इरिटेशन हो रहा था उसको ऐसा एनर्जी में देख करके, ठीक है। व्हाट अबाउट, वो क्यों गुस्सा आ रहा था हम लोगों को, क्योंकि वो ऐसा कह रहा था, what about a song chaps is not greeted politely at the end of thirty miles. Thirty miles march करने के बाद, थर्टी माइल्स पैदल चलने के बाद, मार्च करने के बाद भी उसमें एनर्जी भरा हुआ है, वो बिल्कुल भी थका नहीं है, और हम लोगों को बोल रहा है कि व्हाट अबाउट अ सॉन्ग, गाने के बारे में क्या ख्याल है, अभी तक वो थका नहीं है। तो इस चीज़ से हम लोगों को बहुत गुस्सा आ रहा है, इरिटेटेड हो रहा है, क्योंकि हम लोग थक चुके हैं और वो बाबू मोसाई इतना चलने के बाद, इतना मार्च करने के बाद भी थका नहीं और पूछ रहा गाना कैसा है। तो इस वजह से हम लोगों को गुस्सा आ रहा। His salute at the pay table was a model to behold. और जो वो सैल्यूट किया अपने सीनियर को वहाँ पे टेबल में, वो देखने लायक था, अपनाने लायक था। When officers were in sight, he would swing his skinny arms and march to the canteen like a guardsman. और जैसे ही वो सीनियर को देखता है, ऑफिसर्स को देखता है, तो उनको अपने स्किनी मतलब स्किनी मतलब पतला हाथ से वो स्ट्रेट होकर के वो सैल्यूट करता है, ठीक है, और सैल्यूट करके मार्च करता हुआ कैंटीन की ओर जाता है, जैसे कि वो गार्ड्समैन है, है ना।
तो इससे होता क्या है कि जो ऑफिसर्स हैं उनका ध्यान जो है उसके ऊपर जाता है और हम लोगों का ध्यान, हम लोगों को ऑफिसर्स देखते ही नहीं है। वो लास्ट में सैल्यूट मारता है और गार्ड्समैन की तरह जाता है, मार्च करता हुआ एकदम स्ट्रिक्ट होकर के, तो ऑफिसर्स का ध्यान उस पर जाता है। And day in and day out, मतलब पूरा दिन, he lectured to us in his droning remorseless voice on on every aspect of human knowledge. और दिन भर, पूरा दिन वो हम लोगों को लेक्चर देते रहता है अपना बाहरी आवाज़ से, अपना स्ट्रिक्ट आवाज़ से, रिमोर्सलेस होकर के, ठीक है। दिन भर ह्यूमन नॉलेज के बारे में पूरा दुनिया का नॉलेज ऐसा लगता है उसके पास जमा हुआ है और हम लोगों को दिन भर वो भाषण दे करके पकाता रहता है, लेक्चर दे दे करके। At first we had a certain respect for him. Starting में, शुरू में तो हम लोगों को थोड़ा रेस्पेक्ट था उसके लिए, but soon we lived in a terror of his approach. और फिर उसके बाद हम लोग डर से जीने लगे कि कहीं वो आ ना जाए। मतलब हम लोग डरते थे कि कहीं प्राइवेट क्वेल्च यहाँ ना आ जाए, आ करके भाषण देगा और कान पका देगा एकदम। We tried to hit back at him with clumsy sarcasms and practical jokes. तो हम लोग सब फ्रेंड्स मिल करके उसको सार्केज्म मारते थे, उसको प्रैक्टिकल जोक्स, सार्केज्म जोक्स मारते थे। लेकिन क्या होता था, the professor scarcely noticed. Scarcely का मतलब क्या होता है, बहुत कम, नेग्लिजिबल। तो प्रोफेसर जो था वो एकदम नोटिस ही नहीं करता था हमारा सार्केज्म, हमारा जोक, हम लोग जो उसको भिगा भिगा करके मारते थे, है ना, बातों से, लेकिन उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। सार स्कारसे स्कारसली नोटिस्ड मतलब एकदम ही नहीं नोटिस करता था। He was too busy working for his stripe. वो अपना स्ट्राइप पाने के लिए, पहला पोस्ट पाने के लिए वो खूब मेहनत कर रहा था और बिजी था। Each time one of us made a mistake the professor would publicly correct him. कभी भी हर समय हम लोग जब कोई मिस्टेक कर दें तो प्रोफेसर आता है और आ करके हम लोगों को पब्लिकली करेक्ट करता है, सबके सामने में करेक्ट करता है, सबके सामने हमें हम लोगों को नीचा दिखाता है। Whenever one of us shone, मतलब शोन का मतलब क्या होता है, शाइन का फॉर्म है शोन, मतलब हम में से कोई भी अगर मेहनत करके या ज़्यादा मार्क्स ले आता है या चमकता है कोई भी, तो प्रोफेसर उसको क्या कर देता है, the professor outshone him. Professor उसको फिर से नीचा दिखा देता है और प्रोफेसर जो है खुद से ज़्यादा मेहनत करके उससे ज़्यादा मार्क्स ले आता है, या फिर मतलब प्रोफेसर जो है किसी को आगे बढ़ने देता ही नहीं है। प्रोफेसर सबसे आगे रहता है हर चीज़ में, हर चीज़ में, पढ़ाई लिखाई हो, चाहे दौड़ धूप हो, चाहे वह एक्सरसाइज हो, हर चीज़ में प्रोफेसर जो है बाकी लोगों को आउटशोन कर देता है। आउटशोन का मतलब डाउन कर देता है। When after a hard morning's work of cleaning out our hut, मतलब जब हम लोग हार्ड वर्क किए सुबह मॉर्निंग वर्क में और अपना घर को क्लीन कर रहे थे, अपना हट को क्लीन कर रहे थे जहाँ पे हम लोग रहते हैं, we listened in silence to the orderly officer's praise. The professor would break out with a ringing, dutifully beaming, thank you sir, and how superior, how Condescending he was. और जैसे हम लोग पूरा घर को साफ करते थे थकने के बाद भी घर आकर के वापस, और ये प्रोफेसर क्या करता था, जो ऑफिसर होता है उसके सामने में पूरा ड्यूटीफुली होकर के आवाज़ में, बुलंद आवाज़ में बोलता था सर को, ऑफिसर्स को, थैंक यू सर, है ना। और अपने आप को दिखाता था कि वो बहुत सुपीरियर है। And how superior now how condescending, condescending का मतलब हम लोगों को कितना नीचा फील होता है, जैसे कि हम लोग कुछ काम किए ही नहीं है, हम लोग भी साफ कर रहे हैं हार्ट को अपना, सब कोई मिल करके कर रहे हैं, लेकिन जब तारीफ लेने का टाइम आ रहा है, जब बड़े ऑफिसर्स आ रहे हैं, तो उनके सामने ये जा कर के थैंक यू सर कर रहा है ड्यूटीफुली, मतलब उनके सामने दिखा रहा है कि मैं ही हूँ सुपीरियर, और हम लोगों को नीचा दिखा दे रहा है, condescending. It was always, it was always, वो हमेशा ऐसा ही कहते रहता था। कैसा? लेट मी शो यू, आओ मैं तुम्हें दिखाता हूँ फेलो, और no you will ruin your rifle that way old man. और वो मतलब सबको ऐसे ही ज्ञान देते रहता था, टोकते रहता था, आओ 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 मैं तुमको दिखाता हूँ, आओ आओ, अरे तुम ऐसा मत करो राइफल को, राइफल को तुम ऐसे बर्बाद कर दोगे यार, ऐसा मत करो, ऐसा करो, वैसा करो, ऐसा करो, सब कुछ सिखाते रहता था सबको। We use to pride ourselves on aircraft recognition. Aircraft जो हवाई जहाज़, फाइटर प्लेन वगैरह जो उड़ते हैं, उनको पहचानने में, उनका आवाज़ सुन करके हम लोगों को पहचानने में हम लोगों को बहुत गर्व फील होता था, हम लोग उसको पहचान पाते थे। सारे ग्रुप के बच्चे, सारे ग्रुप के सैनिक जो ऐसा बोल रहे हैं कि हम लोग जो है, उसमें ऑथर भी है जो राइटर है, वो भी बोल रहा है कि एयरक्राफ्ट को हम लोग पहचान सकते हैं, मतलब उसमें हम लोगों को प्राइड, प्राइड है, कॉन्फिडेंस है। Once out for a walk, जब हम लोग बाहर एक बार घूम रहे थे, पैदल चल रहे थे, वॉक कर रहे थे, we heard the drone of a plane. हम लोग प्लेन का, एरोप्लेन जो आसमान में उड़ रहा है उसका ड्रोन सुने, उसका आवाज़ सुने फ्लाइंग में, हमारे ऊपर उड़ रहा था। None of us could even see it in the glare of the sun. मतलब सूरज के रोशनी में हम लोग उस प्लेन को देख भी नहीं पाए, कोई नहीं देख पाया। Without even a glance upward, बिना ऊपर देखे, बिना ऊपर नज़र लगाए हुए, द प्रोफेसर अनाउंस्ड, और वो जो प्रोफेसर था वो अनाउंस कर दिया कि that, that of course is a North American Harvard trainer. और वो बिना देखे ही, ऊपर बिना देखे ही बोल दिया कि अरे ये तो North American Harvard trainer aeroplane है। It can be unmistakably identified by the harsh engine note. उसका जो हार्स इंजन का जो आवाज़ है, नोट का मतलब आवाज़, due to high tip speed of the air screw, air screw का हाई टिप स्पीड के वजह से इस तरह से उसका आवाज़ है और इसको पहचानने में कोई मिस्टेक हो ही नहीं सकता। ये तो North American Harvard trainer aeroplane है। बिना ऊपर देखे ही बोल दिया, सब कोई चकित रह गया, है ना। सब कोई सोच रहा है हम लोगों को तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, बिना देखे ऐसे ही बोल दिया तेजा बन के। What could a gang of louts like us do with a man like that. अरे हम लोग तो लफुआ का गैंग है, हम लोग तो लफंदर आदमी है, लफंदर बच्चा है, हम लोगों को तो कुछ नहीं पता, हम लोग तो शैतान है, लाउट्स, गैंग ऑफ लाउट्स है, और ये बुद्धिमान लड़, ये तो बुद्धिमान आदमी है, इसके सामने हम लोगों का क्या औकात है, ऐसा ऑथर बोल रहा है। मतलब अपने आप को बहुत नीचा फील कर रहा है वो लोग कि वो, वो जो प्रोफेसर है इसको इतना ज्ञान है, इतना सब कुछ पता रहा, हम लोग तो साला बेकार आदमी है एकदम, कुछ पता ही नहीं है हम लोगों को, वाह हम लोग तो एकदम लफुआ हैं, गिर गए हैं एकदम। <laughs> None of us will ever forget the drowsy summer afternoon which was such a turning point in the professor's life. तो यहाँ से टर्निंग पॉइंट है, हम लोगों को ध्यान देना है यहाँ पे कि समर का जो आफ्टरनून है, गर्मी का आफ्टरनून है, और ड्राउजी का मतलब होता है बहुत स्लीपीनेस आना, बहुत नींद आना, ठीक है। तो हम लोग उस, अ, समर आफ्टरनून को भूल नहीं सकते हैं जिस समय हम लोग बहुत नींद में रहते थे, ठीक है। और उस समय एक टर्निंग पॉइंट आया था प्रोफेसर के लाइफ में। We were sprawling content, contentedly on the warm grass while Corporal Turnbull was taking a lesson on the hand grenade. हम लोग घास पे लेटे हुए थे, स्प्रॉलिंग कर रहे थे घास के ऊपर में, ठीक है, गर्म घास के ऊपर में, और जबकि कॉर्पोरल टर्नबुल थे, कॉर्पोरल टर्नबुल भी एक सीनियर थे, और वो हम लोगों का क्लास ले रहे थे, लेसन दे रहे थे किस चीज़ पे, द हैंड ग्रेनेड पे। तो हैंड ग्रेनेड जो होता है, जो बम जो फेंका जाता है, कैसे हैंड ग्रेनेड कहते हैं, तो उसके ऊपर वो लेसन दे रहे थे। कौन? कॉर्पोरल टर्नबुल, जो कि सीनियर ऑफिसर हैं। Corporal Turnbull was a young man but he was not a man to be trifled with. Corporal Turnbull जो थे वो यंग मैन थे, ठीक है, जोशीले थे, ठीक है, और उनको वो ऐसा व्यक्ति थे जिनको कोई धोखा नहीं दे सकता, जिनको कोई बेवकूफ़ नहीं बना सकता। ट्रिफल्ड विथ का मतलब जिनको कोई बेवकूफ़ नहीं बना सकता, जिनको कोई छका नहीं सकता। He had come back from Dunkirk, वो डंकिर्क से आए थे, with all his equipment correct, वो अपने सारे इक्विपमेंट, सारा सामान को साथ लेकर आए थे, and accounted for and his kitten in his pocket, सब कुछ वो लेकर के आए थे। He was our hero, वो हमारे हीरो थे। And we use to tell each other that he was so tough that you could hammer nails into him without his noticing it.
तो हम लोग आपस में बात करते थे कि हम लोगों का ये हीरो हैं, कॉर्पोरल साहब जो हैं, कॉर्पोरल टर्नबुल साहब जो हैं, वो हम लोगों के हीरो हैं और वो इतना टफ है, इतना मजबूत है उनका बॉडी कि अगर आप लोग हथौड़ी से, हथौड़ा हैमर से अगर उसके अंदर में कील भी ठोकोगे या सुई भी चुभोगे, नेल्स कील भी चुभाओगे उसके बॉडी पे, तो उनको कुछ पता भी नहीं चलेगा। इतना मजबूत थे कॉर्पोरल टर्नबुल। तो वो हैंड ग्रेनेड का क्लास ले रहे हैं, the outside वो क्लास ले रहे हैं और ये लाइन बोल रहे हैं, the outside of a grenade as you can see, Corporal Turnbull was saying, is divided up into a large number of fragments to assist segmentation. Corporal Turnbull class ले रहे हैं और बोल रहे हैं कि जो ग्रेनेड का आउटसाइड पार्ट है, जिसको तुम ये देख पा रहे हो, वो बहुत सारा large number of fragment, large number of टुकड़ों में बटा हुआ है सेगमेंटेशन को असिस्ट करने के लिए। फट से उधर से आवाज आता है क्लास से, 44। Next, what's that? The corporal looked over his shoulder. Corporal ने शोल्डर के ऊपर से देखा, अरे ये क्या है, किसने बोला 44? मतलब फिर उसके बाद वो बोल रहा 44 segments. The professor beamed at him. अब प्रोफेसर उनको कह रहा है खड़ा होकर के कि 44 सेगमेंट है सर। सर ने तो सिर्फ सेगमेंट का बात किया था, नंबर तो बताया ही नहीं था। और ये प्रोफेसर महोदय, इसको सब पता है, काबिल खड़ा होकर के बोल दिया 44 सेगमेंट। अब कॉर्पोरल, कॉर्पोरल सर को तो बुरा लगेगा ही, उनको तो इंसल्ट फील होगा ही। अब ना मज़ा आएगा स्टोरी, अब ना मज़ा आएगा स्टोरी में, स्किप मत करो बाबू लोग, ठीक है, अच्छे से स्टोरी को सुनो। The corporal said nothing, corporal ने कुछ नहीं कहा। बट his bro tightened, लेकिन उनका जो ब्रो है, आईब्रो, वो टाइट हो गया, मतलब थोड़ा सा उनको बुरा लग गया। He opened his mouth to resume, उन्होंने अपना मुंह खोला और फिर से कंटिन्यू किया चैप्टर को, लेसन को। And by the way corporal, we were all thunderstruck. और फिर उसने ये भी कह दिया कि by the and by the way corporal, अरे सबको थंडर स्ट्रक हो गया, सबको को शॉक मार दिया। अरे ऐसे कौन बात करता है साहब से, ऐसे कौन बात करता है ट्रेनिंग ऑफिसर से। The professor was speaking again, professor फिर से बोल रहा था, shouldn't you have started off with the 5 characteristics of grenade. ले अब ये बोल करके तो कॉर्पोरल को तो पूरा गुस्सा करवा ही देगा। कॉर्पोरल को बोल रहा है वो प-, जो प्रोफेसर है क्वेल्च, खड़ा होकर के, and by the way corporal, Shouldn't shouldn't you have started off with the five characteristics of the grenade? क्या आपको ग्रेनेड का फाइव कैरेक्टरिस्टिक्स से लेसन को स्टार्ट नहीं करना चाहिए था? अब उसको सलाह दे रहा उल्टा स्टूडेंट। कौन स्टूडेंट? वही जिसको प्रोफेसर कहते हैं, प्राइवेट क्वेल्च को। वो प्राइवेट क्वेल्च जो है वो यहाँ पे कॉर्पोरल जो यहाँ पे क्लास ले रहे हैं हैंड ग्रेनेड पे, उसको सिखा रहा है कि आपको पहले ये नहीं बोलना चाहिए था हैंड ग्रेनेड का five characteristics. Our instructor at the other camp always use to do that, you know. हमारा जो इंस्ट्रक्टर है दूसरे कैंप में, वो लोग तो ऐसे ही पढ़ाते हैं हैंड ग्रेनेड के बारे में, पहले वो लोग पांच कैरेक्टरिस्टिक बताते हैं, तो आपको भी बताना चाहिए था ना सर, ऐसा बोल दिया प्रोफेसर ने कॉर्पोरल को। In the silence that followed a dark flush stained the tan of the corporal's face. अभी कॉर्पोरल का जो फेस है वो पूरा dark flush stained the tan, tan उसका जो टैन कलर है वो चेंज हो गया, ठीक है, कलर चेंज हो गया कॉर्पोरल का फेस का। Here he said at last, you give this lecture. Here सुनो, ही सेड एट लास्ट, उसने कहा, यू गिव दिस लेक्चर, आओ तुम ही लेक्चर दो, इधर आओ ना, तुम ही लेक्चर दो। As if afraid to say any more he tossed the grenade to the professor. बाकी कुछ ना कहते हुए उसको ऐसा लगा, मुझे लगता है कि कॉर्पोरल को शायद थोड़ा डर हुआ, as if afraid to say any more, कुछ बोलने से वो डर गए और डर करके ग्रेनेड को जो है वो प्रोफेसर की ओर फेंक दिए, टॉस कर दिए, toss the grenade to the professor, professor के हाथों में ग्रेनेड फेंक दिए। क्वाइट अनबेज्ड, क्वाइट अनबेज्ड का मतलब, अनबेज्ड का मतलब है बेशर्मी से, बेशर्मी, क्वाइट अनअबेज्ड, अनअबेज्ड मतलब बेशर्मी से। प्राइवेट क्वेल्च, प्राइवेट क्वेल्च को कोई शर्म भी नहीं आया, उसको सर दे दिए ग्रेनेड और वो ले भी लिया। और प्राइवेट क्वेल्च क्या किया, क्लाइम टू हिज फीट, अपने पैरों पे खड़ा हो गया और ऊपर चढ़ गया। With the altitude of a man coming into his birthright gave us an unexpected unexceptionable lecture on the grenade. और बिना कोई शर्म लाज के प्राइवेट क्वेल जो है सर के जगह पे चला गया, खड़ा होकर के वहाँ ऐसा भाषण दिया जैसे कि उसका बर्थ राइट है, उसका जन्म सिद्ध अधिकार है। और भाषण क्या दिया, ग्रेनेड के ऊपर में पूरा लेक्चर दे दिया उसने, अनएक्सेप्शनेबल, ठीक है, मतलब बहुत ही अच्छा लेक्चर दे दिया। The squad listened in a cowed horrified kind of silence. सब लोग शांत बैठे हुए थे और बहुत ही डरावना साइलेंस फैल गया था क्लास में।
कैसा हम लोग क्लास में जब कोई लड़का टीचर से मुंह लड़ा लेता है, टीचर से झगड़ा कर लेता है, तो पूरा क्लास साइलेंट हो जाता है। उस तरह से प्रोफेसर जो लड़का था प्राइवेट क्वेल्च, उसने सर से पहले तो ऐसे कर दिया, बोल दिया, हम लोग तो बोलते हैं मुंह थेथरी करना, उससे मुंह थेथरी कर लिया, थेथराई कर दिया, है ना, बहस कर लिया कि सर ये होगा, 44 होगा तो ये होगा, जवाब दे दिया। और कॉर्पोरल सर को बुरा बुरा भी लग गया, तो कॉर्पोरल सर उसको उसके हाथ में ग्रेनेड भी फेंक दिया और बोले कि जाओ तुम ही पढ़ाओ क्लास में, और उसने पढ़ा भी दिया बेशर्मी से। Corporal Turnbull stood and watched. Corporal Turnbull खड़े होकर के देख रहे थे, इम्पेसिव, मतलब कोई रिएक्शन नहीं था, except for a searching intentness of gaze, intentness of gaze, और वो एक सर्चिंग नज़र से कुछ ढूंढ रहे हों जैसा, ऐसा क्लास की ओर देख रहे हैं, और बाकी सारे बच्चे साइलेंट में खड़े हैं और वो चुपचाप देख रहे हैं। When the lecture was finished, जैसे ही लेक्चर ख़त्म हुआ उसने कहा, कॉर्पोरल ने कहा, thank you private Quelch. Private Quelch को thank you कहा। Fall in the others now, अब लो, बाकी लोगों के साथ, बच्चों के साथ जाकर के बाकी लड़कों के साथ खड़े हो जाओ। He did not speak again until we had fallen in and were waiting to be dismissed. और फिर प्राइवेट क्वेल्च, सॉरी, फिर कॉर्पोरल ने और कुछ कहा नहीं जब तक कि हम लोग वहाँ से निकल नहीं गए। Then he addressed us, फिर उसके बाद उन्होंने कहना शुरू किया। कौन? Corporal. As some of you may have heard, खड़े होकर के वो अनाउंस कर रहे हैं, कह रहे हैं कि जैसा कि आप लोग में से कोई सुने भी होंगे, ही बिगन डेलिबरेटली। डेलिबरेटली का मतलब होता है क्या? जानबूझकर। जानबूझ करके उन्होंने ऐसा कहना शुरू किया कि जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि the platoon officer has asked me to nominate one of you for so so so. कुछ बोला नहीं उसके आगे। प्लाटून ऑफिसर ने मुझे कहा है कि आप लोगों में से कोई एक बच्चा को, कोई एक ट्रेनी को चूज़ करना है, नॉमिनेट करना है, नाम भेजना है, है ना, कुछ काम के लिए। He paused and looked lingeringly up and down the ranks as if seeking final confirmation of decision. वो रुक करके ऊपर नीचे देखने लगे जैसा कि फाइनल कंफर्मेशन मिलने ही वाला हो। तो आपको समझ में आया ये बात? कॉर्पोरल जो है, आप समझिए इजीली, कॉर्पोरल जो है खड़े हो गए हैं सारे बच्चों के सामने लेक्चर ख़त्म होने के बाद और कह रहे हैं कि प्लाटून ऑफिसर जो है, कमांडर जो है, वो मुझे ऑर्डर दिया है कि एक लड़के को चूज़ करना है, एक लड़के का नाम आगे भेजना है, ठीक है, ये बोले वो। अब किस काम के लिए भेजना है ये कंफर्म नहीं किए हैं। So this was the great moment, और यही जो था वो ग्रेट मोमेंट था, ग्रेट समय था। Most of us could not help glancing at Private Quelch, और हम लोग तो खुद को रोक ही नहीं पा रहे थे, हम लोग तो प्राइवेट क्वेल्च की तरफ ही देख रहे थे, भाई वही तो सबसे काबिल है क्लास में, उसी का तो नाम जाना चाहिए, उसी को तो सर लेके जाएंगे भी ऑब्वियसली। तो हम लोग उसको बिना रुके हुए ग्लैंस कर रहे थे, देख रहे थे। We stood rigidly, who stood rigidly to attention and stared straight in front of him with an expression of self conscious innocence.
और प्राइवेट क्वेल्च तो जो था वो सीधा स्ट्रिक्ट होकर के रिजिडली खड़ा था और सामने की तरफ स्ट्रेट देख रहा था कॉर्पोरल को, और उसका जो एक्सप्रेशन था वो बहुत कॉन्शियस और बहुत इनोसेंट इनोसेंस ही था उसके खड़े होने के तरीके में, उसके एक्सप्रेशन में। बहुत ही साधारण बच्चा जैसा वो खड़ा होकर के चुपचाप सीधा देख रहा था। For permanent cook house duties, अब कॉर्पोरल ने अनाउंस क्या किया, for permanent cook house duties I have decided that Private Quelch is just the man for the job. अब बोल दिया क्या, ये क्या हो गया यार। परमानेंट कुक हाउस ड्यूटीज मतलब खाना बनाने वाला कुक का ड्यूटी में जो है परमानेंट ड्यूटी जो है वो उसके लिए मैं देख रहा था और मैं डिसाइड कर रहा हूँ कि प्राइवेट क्वेल्च जो लड़का है जिसको प्रोफेसर के नाम से जाना जाता है उसको चुना जाता है इस जॉब के लिए, मतलब कुक के जॉब के लिए। Of course it was a joke for the days afterwards, a joke and joy to all of us. अरे ये तो जोक ऑफ द डे हो गया उसके बाद से, उसके बाद तो ये मजाक बन कर के रह गया और एक, एक मजाक रह गया और हमारे लिए तो बहुत खुशी का बात था कि चलो उससे पीछा तो छूटा, इतना भाषण देता था। आई रिमेंबर दो, मुझे तो याद है, my friend Trower and I were talking about it a few days later. हम लोग कुछ दिन बाद भी इस बारे में बात कर रहे थे ट्रावर मेरे फ्रेंड के साथ। We were returning from the canteen to our own hut. हम लोग कैंटीन से अपने हट की तरफ, अपने घर की तरफ लौट रहे थे। थ्रू द ओपन डोर, खुले दरवाजे से, we could see three cooks standing against the wall as if at bay. और हम लोग देख रहे थे कि तीन कुक जो है वो दीवार के सामने खड़ा है। And from within came, and from within came the monotonous beat of a familiar voice. और ठीक अंदर से कोई जाना पहचाना सा बोरिंग सा आवाज़ आया, फैमिलियर वॉइस। मोनोटोनस मतलब जो डेली होता है, बोरिंग सा, ठीक है, जो डेली चल रहा है, सुबह उठना है, ब्रश करना है, खाना खाना है, स्कूल जाना है, सोना है, फिर सुबह उठना है, ब्रश करना है, खाना खाना है, सो फिर स्कूल जाना है। तो ऐसा जो डेली का जो रूटीन चलता है उसको मोनोटोनस बोला जाता है और बोरिंग भी बोला जाता है इसको। तो मतलब जो प्राइवेट क्वेल्च का जो आवाज़ था वो काफ़ी बोरिंग था और फैमिलियर तो था ही, फैमिलियर मतलब जाना पहचाना सा। तो जाना पहचाना सा बोरिंग आवाज़ सुनाई दिया अंदर से, जहाँ पे तीन कुक खड़े थे। तो उन लोगों को समझ में आ गया कि ये जो बोरिंग आवाज़ है ये किसका है, प्राइवेट क्वेल्च का ही है। फिर से यहाँ भाषणबाजी स्टार्ट कर दिया है यहाँ पे खाना बनाने के टाइम पे। Really I must protest against this abominably unscientific and unhygienic method of peeling potatoes. ले बा, अब यहाँ पे आवाज़ क्या आया? ये बोल रहा है प्राइवेट क्वेल्च बोल रहा है दूसरे कुक से, बाकी दोनों कुक से, कि really I must protest against this abominably unscientific unhygienic method of peeling potato. ये जो तुम लोग आलू छील रहे हो गलत तरीके से, एबोमिनेबली मतलब बहुत ही बुरे तरीके से, अनसाइंटिफिक तरीके से, अनहाइजेनिक गंदा तरीका से, ये जो तुम लोग आलू को छील रहे हो, पीलिंग पोटैटोज, आलू को गंदे तरीके से, अनसाइंटिफिक तरीके से, अनहाइजेनिक तरीके से जो छील रहे हो, इसका विरोध मैं करता हूँ। I need I need to only draw your attention to the sheer waste of vitamin values. और मैं तुम लोग सबका ध्यान लाना चाहता हूँ कि ये जो छिलका छील करके फेंक दे रहे हो, इसमें बहुत सारा विटामिन्स, बहुत सारा वैल्यूज़ जो है वो लॉस हो जा रहा है, मिनरल्स, विटामिन्स वगैरह। We fled, और हम लोग ये सुनते ही, इसका आवाज़, प्राइवेट क्वेल्च का आवाज़, भाषण सुनते ही हम लोग फ्लेड, भाग गए वहाँ से। तो इसका मतलब यहाँ पे हो रहा है क्या, ये स्टोरी यहाँ पे तो ख़त्म हो जाता है, और जिन्होंने वीडियो स्किप नहीं किया उनको अच्छे से समझ में आ भी गया होगा कि ओवर कॉन्फिडेंस जो है वो कितना ख़राब होता है। ओवर कॉन्फिडेंस के वजह से प्राइवेट क्वेल्च जो है वो कुक बन करके रह गया, अपना सपना को पूरा नहीं कर पाया, वो उसका नेगेटिव पार्ट हो गया। तो इस स्टोरी से हम लोगों को यही समझ में आता है कि ओवर कॉन्फिडेंस जो है वो कभी अच्छा नहीं होता है। ओवर कॉन्फिडेंस में उसने अपने इंस्ट्रक्टर, अपने सीनियर्स से मुंह लगाया, उनको इंटरप्ट किया, उनको नीचा दिखाया, जिसके वजह से उसको कुक का जॉब मिल गया और सेना में ही, आर्मी में ही उसने कुक का जॉब किया, जो कि उसके लिए बहुत बुरा था, क्योंकि उसका अपना सपना था ऑफिसर्स बनने, ऑफिसर बनने का, है ना, आगे बढ़ने का, और वो काफ़ी मेहनती भी था। और दूसरा पॉइंट ये है यहाँ पे कि वो कुक बनने के बाद भी, पनिशमेंट उस टाइप का चीज़ उसको मिलने के बाद भी उसने अपना जो आदत है उसको छोड़ा नहीं। उसने जो अपना, अ, ये मतलब वो बुरा काम तो नहीं कर रहा, जो भी हो, वो अगर भाषण दे भी रहा तो वो गलत भाषण नहीं दे रहा, वो सही चीज़ बोल रहा है यहाँ पे कि उसका छिलका को छील करके फेंक दे रहे हैं पोटैटो का, तो वो अच्छा नहीं हो रहा, वेस्ट हो रहा है वो, है ना। तो वो जो अपना जो नॉलेज है उसको वो वहाँ भी दे रहा है, मतलब उसको मतलब ऐसा ख़राब टाइप का पनिशमेंट टाइप का मिल भी गया, फिर भी वो अपना ज्ञान बांटने में पीछे नहीं हट रहा। तो इसको हम लोगों को पॉजिटिवली लेना चाहिए कि ये एक पॉजिटिव पार्ट भी है कि प्राइवेट क्वेल जो है भाषण तो देता था, अपना बड़ाई खुद ही करता था, लेकिन वो ज्ञान की बातें भी बताता था, नॉलेज की बातें भी बताता। इवन जब उसको कुक बना दिया गया फिर भी वो ये बात छोड़ा नहीं, फिर भी वो ज्ञान की बात करता रहता था और लोगों को ज्ञान देता रहता था। I hope कि ये वीडियो और ये चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा। जाते जाते सब्सक्राइब जरूर कीजिए और लाइक भी कीजिए, आप लोग भूल जाते हैं लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर कीजिए दोस्तों को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, have a nice day.